नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, यूक्रेन और रूस के बीच लगातार तनाव दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है और आशंका ये जताई जा रही है कि यूक्रेन पर रूस कभी भी हमला कर सकता है और रूस के परमाणु क्षमता से लैस बम वर्षक विमानों ने Belarus में उड़ान भरी है। वहीं रूसी रक्षा मंत्रालय ने इसे युद्धाभ्यास का हिस्सा बताया है। और इतना ही नहीं, यूक्रेन के साथ जारी तनाव के बीच रूस ने Belarus में तीस हजार सैनिकों सहित परमाणु मिसाइलों को भी तैनात करना स्टार्ट कर दिया है। और इसके अलावा रूस ने यूक्रेन से लगी Belarus की सीमा के पास S four hundred missile system को भी तैनात कर दिया है। और जिसके बाद अमेरिका के नेतृत्व वाले सैन्य संगठन नाटो ने शरणार्थी संकट पैदा होने की चेतावनी दे दी है। और नाटो ने कहा है कि इससे 20 लाख लोगों के विस्थापित होने का खतरा है। और नाटो ने कहा है कि शीत युद्ध के खत्म होने के बाद Belarus में रूसी सेना की अब तक की सबसे बड़ी तैनाती है। और इसके लिए रूस के पूर्वी सीमा पर मौजूद सैनिकों को पश्चिम में स्थित Belarus भेजा जा रहा है। वहीं नाटो के महासचिव का कहना है कि रूस ने पहले ही स्पेशल फोर्सेस सहित हजारों सैनिकों को तैनात किया है। अब वह परमाणु हमला करने में सक्षम इस्कंदर मिसाइलों को और लड़ाकू विमानों और S four hundred anti aircraft system के साथ तैनात कर रहा है। और खुफिया रिपोर्टों से पता चला है कि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन आने वाले दिनों में अपने सैनिकों की संख्या को और बढ़ाने जा रहे हैं। वहीं कई सैन्य विशेषज्ञों ने Belarus में तैनात रूसी सेना की मौजूदगी को सबसे खतरनाक तैनाती करार दिया है और उनका मानना है कि Belarus के जरिए रूसी सेना काफी तेजी से राजधानी कीव पर नियंत्रण कर सकती है। और कुछ सैन्य विशेषज्ञों ने दावा भी किया है कि आने वाले दिनों में होने वाले सैन्य अभ्यास को हमले के लिए कवर के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। वहीं रूस का इस्कंदर मिसाइल सिस्टम में शॉर्ट रेंज की बैलिस्टिक मिसाइलें शामिल हैं और इसे साल 2006 में रूसी सेना में कमीशन किया गया था। और यह सिस्टम वर्तमान में रूसी सेना और अर्मेनियाई सेना और अल्जीरियाई सेना में कमीशन है। और यह मिसाइल 480 से 700 किलोग्राम तक परमाणु और गैर परमाणु वारहेड को लेकर जा सकती है और इसकी मिसाइलें मैक 5.9 की स्पीड से उड़ान भर सकती हैं। अब आप लोगों का क्या कहना है रूस के परमाणु हथियारों की तैनाती पर? कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि मेरी सारी वीडियोस आप तक पहुंचे, कोई भी वीडियो छूटे नहीं। धन्यवाद।